कांग्रेस कार्य समिति के सदस्य और पार्टी के मीडिया एवं प्रचार विभाग के अध्यक्ष पवन खेड़ा कांग्रेस के राष्ट्रीय आलाकमान के निर्देश पर फतेहाबाद में कांग्रेस के राष्ट्रीय डॉक्टर विनीत पूनिया के कार्यालय पहुँचे। तो वहीं कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव डॉक्टर विनीत पूनिया को टिकट न मिलने से दुखी कार्यकर्ताओं के बीच पहुंचकर खेड़ा ने अपने संबोधन में बड़े राजनीतिक संकेत भी दिए। खेड़ा ने समर्थकों को डॉक्टर पूनिया के केंद्रीय स्तर पर मजबूती का एहसास दिलाते हुए कहा कि उनकी अनदेखी नहीं होगी। उन्होंने कहा कि डॉक्टर विनीत पूनिया का पार्टी में उज्जवल भविष्य है और वह बहुत आगे तक जाने वाले हैं। आने वाले दिनों में कांग्रेस आलाकमान द्वारा डॉक्टर पूनिया को और भी बड़ी ज़िम्मेदारी देने का इशारा करते हुए कहा कि भविष्य में पूनिया टिकट बांटने वालों में शामिल होंगे। सैकड़ों की संख्या में पहुँचे कांग्रेस कार्यकर्ताओं के बीच अपने संबोधन में पवन खेड़ा ने कहा कि पार्टी आलाकमान के निर्देश पर वह फतेहाबाद पहुँचे हैं। टिकट का निर्णय लेते समय कई कारण देखने पड़ते हैं और कई बार काबिल नेता भी टिकट से वंचित रह जाता है। डॉक्टर पूनिया के समर्थकों को हौसला अफजाई करते हुए खेड़ा ने कहा कि डॉक्टर विनीत पूनिया को टिकट न मिलने पर कार्यकर्ता दिल छोटा ना करें, दावेदार कई होते हैं लेकिन टिकट एक को ही मिलती है। कांग्रेस के केंद्रीय स्तर के आला नेता आपका दुख समझ रहे हैं। इस दौरान बड़ी संख्या में मौजूदा सरपंच, जिला परिषद सदस्य, पंचायत समिति सदस्य, पार्षद समेत पूर्व सरपंच, पूर्व जिला परिषद और पंचायत सदस्य और अन्य गणमान्य लोग मौजूद रहे।